बिस्मिल्लाई रह्मान रहीम मैं हूँ नादिया आप देख रही है सना डिशिस आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू सबस मिर्च वाले जिसमें किसी किसम का कोई मसाला शामल नहीं होगा उसमें ये जो जो चीजें शामल होंगी मैं आपको बताती हूँ उसमें शामल होगा आ दो बड़े साइस के कटे हुए आलू ये दर्मियाने ये देखे मैंने कितने कितने करके काटे हैं तो आए अब बनाना स्टार्ट करते हैं उसके लिए सबसे पहले चुला जला के उस पर मैंने कडाई रख दिये उसमें मैं कुकिंग ओयल शामल करूंगी अभी जब ये कुकिंग ओयल गरम हो जाएगा तो इसमें मैं आलू डाल दूँगी हमारा ओयल है जो है वो अच्छी तरह गरम हो गया अब इसमें आलू शामल करूंगी साथ ही मैं नमस शामल कर दूँगी अब चार से पांच मिल तक हम आलू को अच्छी तरह पताएंगे इस दुरान आप ने आलू को अलाते रहने कि अलू साथ ना चिपके अभी हम इसमें सबस मेट शामल करेंगे और फिर इसको अच्छी तरह लाएंगे मैंने अच्छी तरह लाया है अब हमारे आलू नीचे नहीं चिपकरें और अब चेक करें कि आलू गल गेंगे जी बिल्कुल हमारे आलू गल गेंगे अब एक से दो मिंटीने और पकाएंगे और साथ ही शामल करेंगे काली मेर्च कि आलू हमारे नीचे ने प्रिण करें नीचे माने शाथ हा और बिल्टॉ मैं आल प्रिणार करेंगे ने शाथ होता पकाएंगे प्रेविट कि अला 살 क्ला मारे मारे शाया प्रेविवआँowe बॉट टो ज ह Tea क्लिएड़ supィルग चलें जी अब आलू रेडी हो गया है अब हम इने चुला बंद करके डिश ओड करते हैं कडाई को मैंने चुले से नीचे उतार लिए अब मैं इसे डिश ओड करने लगें चलें जी हमारे आलू पकते हैं आपके त्यार होगी है मज़ेदार से अभी आप इसे रोटी के साथ खाएं नान के साथ खाएं जिस तरह भी सालना और जल्दी से ये बना लें ये तकरीबन पांच मिंट के अंदर अंदर बन जाते हैं और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आईए तो प्लीज इसे लाइक करें शेयर करें फ्रेंड एंड फैमली के साथ और मुझे दें अजाज़त अल्ला हाफिस